हेलो एवरीवन, सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। आपके अपने YouTube channel let's study with Vandana Agarwal में आप सभी का स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, निष्ठा की ऑनलाइन ट्रेनिंग गतिमान है। 16 अक्टूबर से ये ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई थी और इसका 4th मॉड्यूल शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में जेंडर आयामों का समाकलन ये 1 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। उम्मीद है कि आप सभी अपनी अपनी ट्रेनिंग पूर्ण करने में व्यस्त होंगे। तो इसी क्रम में मैं आज लेकर आई हूँ मॉड्यूल 4 के जो लास्ट पार्ट में प्रश्नोत्तरी दी हुई है, उसकी उस प्रश्नोत्तरी का हल सहित मैं आज आप सबके लिए लेकर आई हूँ। तो आप आज देखिए कि इस प्रशिक्षण को पूर्ण करने के बाद जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं उन्हें हम किस प्रकार हल करें। वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे अन्य आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएं। निष्ठा के सभी मॉड्यूल्स की जो भी ऑनलाइन ट्रेनिंग चल रही है उससे संबंधित सभी अपडेट्स के लिए कृपया चैनल के साथ बने रहें। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, जो हमारा पहला क्वेश्चन है प्रश्नोत्तरी का, वो है निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कों और पुरुषों के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है। लड़कों पुरुषों को रोना नहीं चाहिए। दूसरा है लड़का या पुरुष परिवार के पालन करता है। तीसरा है लड़के या पुरुष बच्चे पैदा करने के साथ साथ खाना भी बना सकते हैं। और चौथा है लड़के या पुरुष बेहतर चालक होते हैं। तो जेंडर स्टीरियोटाइप क्या है? जेंडर स्टीरियोटाइप है जब हम किसी जेंडर के बारे में अपनी एक पूर्वाग्रह या एक पूर्व धारणा बना लेते हैं तो उसी को हम जेंडर स्टीरियोटाइप कहते हैं। तो लड़कों के बारे में या पुरुषों के बारे में जो जेंडर स्टीरियोटाइप हैं वो हैं कि जैसे कि मर्दों को रोना नहीं चाहिए। ये हम सभी ने अपने बचपन से सुना है कि लड़के कोई रोते हैं या फिर लड़के बेहतर चालक होते हैं, यानी कि किसी भी वाहन को अगर चलाने की बात है तो ये माना जाता है कि लड़के उसको बहुत अच्छे से चलाते हैं और लड़का और पुरुष परिवार के पालन करता है। यह तो प्राचीन काल से ही माना जाता रहा है। तो इसमें इसमें से जेंडर स्टीरियोटाइप क्या नहीं है कि लड़के या पुरुष बच्चे पैदा करने के साथ साथ खाना भी बना सकते हैं, ये जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लिंग भेद को नहीं दर्शाता है? यानी कि ऐसा कौन सा कार्य है जिसमें लिंग भेद नहीं पता चलता। शेफाली पर्वतारोही बनने के लिए प्रशिक्षण ले रही है, इससे लिंग भेद पता नहीं चलता, क्योंकि हमारे समाज में क्या माना जाता है कि पर्वतारोही जैसे जो काम है वो लड़के ज़्यादा अच्छे से करते हैं। परिवार की रोटी कमाने वाला होने के कारण रोहित अपने परिवार के लिए सभी फैसले लेता है, ये लिंग भेद दर्शा रहा है।
बंटी और उसके दोस्त आमतौर पर टॉय कार और टॉय गन के साथ खेलते हैं। ये भी लिंग भेद दर्शा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ ये माना जाता है कि जो बच्चे लड़के हैं तो वो टॉय कार और टॉय गन से खेलते हैं, जबकि अगर वो लड़कियाँ हैं तो वो गुड़िया या फिर किचन के आइटम से खेलती हैं। तो यहाँ भी लिंग भेद दर्शाया जा रहा है। और शारदा अपना ज़्यादातर समय रसोई में खाना बनाने में बिताती है, ये भी लिंग भेद को दर्शा रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि शेफाली पर्वतारोही बनने के लिए प्रशिक्षण ले रही है, यह लिंग भेद को नहीं दर्शा रहा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? लड़के और लड़कियों के साथ बराबरी का व्यवहार किया जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। लड़के लड़कियों से अधिक मेहनती होते हैं, ये गलत है। महिलाओं का स्थान घर है, ये भी गलत है। लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाना चाहिए, वह शादी के लिए बनी है, यह भी गलत है। तो इसका हमारा सही हो जाएगा लड़के और लड़कियों के साथ बराबरी का व्यवहार किया जाना चाहिए। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुरुषत्व और स्त्रीत्व को संदर्भित करता है। अब ये पुरुषत्व और स्त्रीत्व को कौन संदर्भित करता है? पितृसत्तात्मक नहीं, जेंडर, लिंग भेद या फिर यौन और सेक्स। तो यहाँ पे जो हमारा है, जो यौन और सेक्स है वो तो होता है जैविक, लेकिन जो जेंडर होता है वो होता है सामाजिक। तो इसका जो सही आंसर होगा पुरुषत्व और स्त्रीत्व को जो संदर्भित करता है वो करता है जेंडर। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जेंडर मिथक नहीं है, उसे पहचानें। जेंडर मिथक मीन्स जो जेंडर स्टीरियोटाइप है उसी को, स्टीरियोटाइप को ही हिंदी में हम मिथक बोलते हैं। मेंस्ट्रुएशन के दौरान लड़कियों को रसोई में प्रवेश नहीं करना चाहिए, ये तो जेंडर मिथक है। लड़के तर्कशील होते हैं और लड़कियां तर्कहीन होती हैं, ये भी जेंडर मिथक है। लड़कों और लड़कियों के बीच जैविक अंतर उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं से संबंधित नहीं है, ये क्या है, ये जेंडर मिथक नहीं है। लड़कों के लिए विज्ञान और तकनीक है, तो ये भी क्या है, ये भी एक जेंडर मिथक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है लड़के और लड़कियों के बीच जैविक अंतर उनकी संज्ञानात्मक क्षमताओं से संबंधित नहीं है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेंडर और यौन यानी कि सेक्स के बीच आवश्यक अंतर क्या है? यौन एक जैविक अंतर है, जबकि जेंडर पुरुषों और महिलाओं के बीच एक सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। बिल्कुल सही। जेंडर एक जैविक अंतर है, जबकि यौन पुरुषों और महिलाओं के बीच सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। ये गलत है क्योंकि जेंडर जो है वो सामाजिक होता है। जेंडर और यौन में कोई अंतर नहीं है या फिर कोई भी नहीं। तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा कि जो यौन है या सेक्स है वो एक जैविक अंतर है, जबकि जेंडर पुरुष और महिलाओं के बीच एक सामाजिक रूप से निर्धारित अंतर है। ये हो जाएगा इसका सही आंसर।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन लड़कियों और महिलाओं के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है? पहले हमने देखा था पुरुषों के बारे में, अब पूछा गया है महिलाओं के बारे में एक जेंडर स्टीरियोटाइप नहीं है। लड़कियां महिलाएं खराब निर्णय लेने वाली होती हैं, भाई ये तो है ही, माना ही जाता है, ऐसा स्टीरियोटाइप है। लड़कियों और महिलाओं को पतली और सुंदर होना चाहिए, ये भी हमारे समाज में माना जाता है। लड़कियां और महिलाएं बातूनी होती हैं, ये भी महिलाओं के बारे में एक स्टीरियोटाइप है। लेकिन जो फोर्थ वाला क्वेश्चन आंसर है, लड़कियों और महिलाओं के पास नेतृत्व कौशल है और वे किसी भी पेशे में उत्कृष्टता प्राप्त कर सकती हैं, ये एक स्टीरियोटाइप नहीं है। तो हमारा सही आंसर भी यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या यह कथन सही है कि राजनीति में सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तुलना में महिलाएं कम सक्षम हैं? हाँ, क्योंकि महिलाएं घर के काम करने के लिए अधिक अनुकूल हैं। नहीं, वे सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तरह ही सक्षम हैं। हाँ, महिलाओं को जैविक रूप से कमजोर यौन माना जाता है, या फिर हाँ, वे भावनात्मक रूप से कमजोर हैं और निर्णय लेने में सक्षम नहीं है। तो हाँ वाले इसमें तीनों ही गलत है। नहीं नहीं, वे सत्ता और अधिकार के पदों को संभालने में पुरुषों की तरह ही सक्षम है। आप देख सकते हो हमारे देश में भी प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, इवन राष्ट्रपति तक के पद को महिलाओं ने सुशोभित किया है, तो वो अधिकार वाले पदों को संभालने में भी पूरी तरह से सक्षम है। निम्नलिखित में से कौन सा गुण लड़कों और लड़कियों दोनों के लिए सही है? भावुक भाई दोनों ही हो सकते हैं, स्वतंत्र भी दोनों ही हैं, मेहनती भी दोनों ही हैं। तो ये सभी गुण सभी के दोनों के ही लिए हैं, लड़के और लड़कियों दोनों के लिए। जेंडर के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? जेंडर पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच जैविक अंतर को दर्शाता है। जेंडर महिलाओं, पुरुषों और ट्रांसजेंडर के बीच एक सामाजिक रूप से निर्मित अंतर है, या फिर जेंडर संबंध समय के साथ और लोगों के बीच, समूह के बीच भिन्न होते हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ये कौन सा सही नहीं है कि जेंडर पुरुषों, महिलाओं के बीच, पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच जैविक अंतर को दर्शाता है, ये सही नहीं है। ठीक है, जैविक अंतर को दर्शाना, क्योंकि ये एक सामाजिक रूप से निर्मित अंतर है और जेंडर संबंध समय के साथ लोगों के विभिन्न समूहों के बीच भी भिन्न होते हैं। इसमें पूछा गया क्या सही नहीं है, तो जैविक अंतर को दर्शाना ये सही नहीं है, क्योंकि जेंडर पुरुषों, महिलाओं और ट्रांसजेंडर के बीच सामाजिक अंतर को दर्शाता है। ये देखिए, अब आप हमारा स्कोर देख सकते हैं टेन अपॉन टेन। और इसके बाद हम इसमें नेक्स्ट जाएंगे तो फिर हमारा क्या आ जाएगा, यूपी सपोर्ट निष्ठा, जिसमें कि ये बताया जाता है हमारा कि इसमें हमने कितना वो कंप्लीट कर लिया है। तो ये थी आज की प्रश्नोत्तरी। वीडियो पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक अवश्य करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो ये देखिए, ये हमारा कॉन्ग्रेचुलेशन आ जाता है, कंप्लीट कर लिया है कोर्स को, और प्रशिक्षण प्रमाण पत्र प्रशिक्षण पूर्ण करने के लगभग सात से दस कार्य दिवस के उपरांत मिलेगा। तो ये फिर यहाँ आप इंतज़ार कर सकते हैं अपना सर्टिफिकेट आने में, थोड़ा सा टाइम लग सकता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।